Hello everyone, welcome to Farmarox YouTube channel, Farmarox के YouTube educational channel में आपका स्वागत है आज की वडियो lecture में हम डेटेल में study करेंगे लुली कौनाजॉल मेडिसिन के बारे में तो हम सिखेंगे यह medicines के basic use के बारे में साथ जानेंगे उसके dose के बारे में सिखेंगे उसके side effects, warning and contraindications को detail में आज के लेक्चर के बारे में नेरा साथ स्क्रापारो के बार में को साल तक वह भी अफोरडिपल प्रैज में फार्मर्फ की अब उपपर तो android याप डाउलोड करें आइपमसे या फिर 9016312020 पर आप हमें call या whatsapp कर सकते है साथ ही हमारे second channel को subscribe करें जिसका नाम है Hollywood to Hindi एक्स्टोरी की जहाँ पर आप अलग-अलग Hollywood की movies को अच्छे से देख पाएंगे वो भी काफी अच्छी picture quality के साथ और वो भी हिंदी में अच्छे से एक्स्टोरी के साथ तो अभी subscribe करें हमारे second channel link आपको description box में मिल जाएगी तो अब समझते हैं लूली को नाजल medicine के बारे में तो ये ऐसे class का medication है कि जिसको हम antifungal drug कहते हैं और ये बहुत सारे अलग-अलग fungal infections को treat करने के लिए use की जाती है और ये क्या करती है जो food होती है उसकी जो growth होती है उसको reduce कर देती है मतलब कि जो food अपनी growth करती है और वो growth को कम करके ये हमारा medication जो हो काम करती है तो specially ये cream के तोर पे available होता है कि लूली को नाजल के आप जितने भी अलग-अलग doses form देखेंगे तो वो cream के form में ही आपको मिलेगी कि बहुत सरी अलग-अलग pharma companies उसको जो अलग-अलग brand name से जो हो बेचती है बड़ सबी के अंदर आप एक चीज़ notice करोगे कि वो especially 1% जो हो weight by weight जो हो cream रहती है तो ये एक imidazol class का antifungal medication है और ये especially 1% topical cream मतलब कि आप external preparations के तोर पे उसको use करते हैं सरीर के बाहरी हिस्सों पे जब कोई fungal infection होता है तो वहाँ पे ये cream जो हो लगा ही जाती है और especially अलग-अलग type के फूग के करन होने वाले fungal infection को ये treat कर दिया जैसे कि यहाँ पे हम कुछ ऐसे microorganism देखते हैं कि उसके सामने luliconazole सबसे ज़्यदा effective है तो एक है trichophyton rubrum करके जो species आती है फूग की कि यहाँ पे जो हम diagram में देख रहे हैं उसके सामने काफी effective है उसके लावा जो microsporum जिस पे सम करके जो होता है उसके सामने भी काफी effective साबित होता है और तीस तरह हम देखे तो epidermophytum flocosum के सामने भी यह luliconazole काफी effective साबित होता है अब उसके label के हम study करें तो specially 10 gram के quantity के अंदर यह cream jave available होती है और यहाँ पे जो आप company का brand name देख सकते बढ़ usually जो medication है वो है luliconazole के जो उसका main salt composition है फिर detail composition हम देखे तो सबसे पहले cream के लिए जो वो base बनाया जाता है और वो cream base के अंदर medications के अलावा जो दुसरे ingredient said है वो है preservatives तो preservatives यहाँ पे है methyl paraben है and benzyl alcohol यहाँ पे add किये हो है methyl paraben रहता है 0.14% जितना और benzyl alcohol रहेगा 1% और composition में luliconazole जो है वो 1% weight by weight के तोर पे है और यहाँ पे देखो खास लिखा है कि external use only मेले कि सरीर के बाहरी हिस्सों पे ही आपको जो उसको लगा नहीं है और यहाँ पे manufacturers के आप यहाँ पे detail देख सकते हैं कि manufacture किस ने है फिर एक यहाँ पे precautions या फिर warning लिखे कि जब भी आप उसको retail में बेचते हैं तो dermatologist के prescription के बिना उसको कभी भी ना बेचते तो proper एक prescription लगता है जब भी आपको यह medication purchase करनी है तो कि अब हम mechanism समझ लेकि किस तरह से medication काम कर दिये तो यह as all antifungal हम कहेंगे कि जो fungal का जो membrane होता है उसको develop नहीं हो देता उसको inhibit कर देता कि जिससे आगे जाके वो fungal cell जो अपनी growth नहीं कर पाता कि यहाँ पे आप समझो कि fungal cell की जो membrane होते कि यहाँ पे आप brain अब उसके development के लिए ज़रूरत पढ़ती है ergosterol की ergosterol आगे lenosterol में से बनता है और lenosterol में से ergosterol बनने के लिए यह वाले enzyme की ज़रूरत पढ़ती है कि जिसको lenosterol fortin alpha demethylase enzyme कहा जाता है तो यह जो हमारे medication है lulikonazole क्या करता है यह lenosterol fortin alpha demethylase जो enzyme है उसकी activity को जो है वो completely inhibit कर देगा कि यहाँ पे समझो कि lenosterol fortin alpha demethylase अवेलिबल नहीं है तो lenosterol में से यह जो आगे ergosterol बनता है वो नहीं बनेगा और ergosterol नहीं होगा तो fungal cell का membrane है वो develop नहीं होगा और यह नहीं develop होगा तो आगे जाएके fungal cell जो है वो completely destroy हो जाते हैं तो यह इस तरह से luliconazole medication काम कर दी है आगे उसके कुछ हम basic use देखें तो specially यह जो ring worms होते हैं कि आप इस तरह से draw करो तो उसके आसपास एक पूरी ring तयार हो जाए तो जो circles type के जो fungal infections होते हैं कि यह आप भी आप देखो यह ring type का पूरा structure बना हुआ है कि वहाँ पे अंदर की जो skin है वो infection के current damage हुए है कि जिसको tinea infection भी खास कर कहा जाता है tinea corpores करके कहा जाता है तो इसके इलाज में directly आप यह cream जो है वो वहाँ पे लगा सकते हैं फिर जो दो उंगलियों के बीच में कि जो पेरों की जो दो उंगलियों के बीच में इस तरह से ही जो होता है fungal infection कि जिसको athletes feet भी कहा जाता है या फिर athletes food कहा जाता है कि specially आपके जो पेर होते हैं वहाँ की जो fingers होती है वहाँ पे यह बीच में specially infection होता है कि जिसको tinea paddies कहा जाता है तो उसके अलाज में भी यह lulikonazole directly आप वहाँ पे लगा सकते हैं किसरा जो groin का जो reason होता है body का जिसको हम कहते हैं कि tutenia crew risk करके जो infection है या फिर jog each कहा जाता है तो वहाँ पे जब समझे कि आपको ringworms होता है specially तो उसके इलाज में भी आप lulikonazole की जो यह cream है वो लगा सकते हैं अब बात करते हैं उसके dose की कि कितने dose में आप उसको लगा है तो सबसे पहले आप जो हो दिन में दो या तीन बार जो है वो affected area पे लगा सकते हैं तो इसी तरह से यहाँ पे भी आप अच्छे से वो cream को दिन में दो या तीन बार लगाए जितने भी अलग अलग जगा पे ringworms होते हैं बॉडी के अंदर fungal infections होते हैं वहाँ पे यह cream आप topically लगा सकते हैं अब बात करते हैं उसके कुछ warnings की तो warning और side effects उसकी यह रहेगी कि अगर किसी को allergy हो जाती है यह cream लगाने के बाद कि जैसे और ज़्यादा रैसिस हो रहे है जलन हो रही है बर्निंग हो रही है तो समझ लो कि आपको allergy है lunicolazol की तो तुरंद उसको use करना जो यह वाप बन कर दे तो यह है उसकी एक warning तिसरा दूसरा हम देखे तो यह जो cream है जो बच्चे होते हैं below 12 years के तो उनको कभी भी यह cream use ना करे कि यह जो child age के जो बच्चे होते हैं 12 years या उनसे कम age के जितने भी बच्चे है उनको यह cream कभी भी आप ना लगाए तिसरा condition देखे तो यह cream जब आप लगाते हैं तो खास दियान यह रखे कि ना ही यह cream आपके eyes के contact में आनी चाहिए ना ही आपके nose और ना ही आपके lips या फिर mouth तो यह खास दियान रखे कि यह जब आप cream लगाते हैं तो लगाने से पहले और लगाने के बाद अपने हाथ को अच्छे से जो है वो wash करें कि जिससे किसी भी type का irritation ना हो आपकी eyes में ना हो आपके nose में या फिर आपके mouth में किसी भी तरह से irritation ना हो तो subscribe करें हमारा second channel जिसका नाम है Hollywood to Hindi Explain के जापे आप अलग-अलग Hollywood की movies को देख पाएंगे वो बीच्छी picture quality के साथ link आपको description box में मिल जाएगी तो अब भी subscribe करें हमारा second channel सीखे medicine course के इंदर दवायों के basic use के बारे में dose side effect warning and contraindications को एक साल तक offerable price में Pharma Rocks के mobile application के उपर तो download करें आप Pharma Rocks या फिर whatsapp करें 9016312020 पे तो study material, test series and video lectures के लिए जरूर से download करें आप Pharma Rocks android user android app download करें iphone user app store से link आपको description box में मिल जाएगी good luck and all the best